Hello very very good morning. मैं विवेक रावत आप सभी का Adda247 के इस CLAT and others law entrance exam platform पर दोस्तों बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज ये आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक नए जोश के साथ, एक नई उमंग के साथ, एक नए सुप्रभात के साथ मैं आपके लिए लेके आ चुका हूं mh cet और, अ, अदर्स Law Entrance Exam पे जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं, जो हमारी, अ, सीरीज चल रही है, इसमें बहुत जबरदस्त तरीके से नए नए क्वेश्चनों का कलेक्शन मैं आपके लिए लेके आ चुका हूं। दोस्तों आज ही करते हैं इनमें और नए टाइप के क्वेश्चन, किस तरह से क्वेश्चन आने के चांस हैं, एक एक को देखेंगे डिटेल में। तो एक बार फटाफट जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, क्या ऐसा कोई स्टूडेंट है जो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करके बैठा है, एक बार फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अपनी इंस्टा प्लेटफॉर्म और फेसबुक और व्हाट्सएप पे बच्चों इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, जिससे और सभी तक इंफॉर्मेशन पहुंच सके और हम आपके लिए दमदार कंटेंट लाने में कोई भी कमी नहीं छोड़ें। इससे हमें दोस्तों मोटिवेशन मिलता है और आपको भी एक दमदार कंटेंट की सीरीज में नई नई सीरीज आपको मिलती रहती है और हर तरह के अपडेट आपको CLAT and others law entrance exam से रिलेटेड मिलते रहते हैं। चलो फिर दोस्तों एक बार फटाफट थंब भेज दीजिए, ग्रुप में लगा दीजिए, ग्रुप में आग मुझे लग जाए कि आप करने जा रहे हैं नई सेशन की शुरुआत। और इसी सीरीज में मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूं पहला क्वेश्चन। तो बच्चों जो भी हमारे बच्चे ऑनलाइन हैं, एक बार मैं ट्राई करूंगा सब बच्चे जितने भी क्वेश्चन आपके सामने कराए जा रहे हैं, लाए जा रहे हैं, सबका आंसर दीजिए, ट्राई कीजिए और जबरदस्त तरीके से अपने सीरीज, अपनी प्रिपरेशन को एक नई डायरेक्शन दीजिए। चलो बच्चों बिल्कुल भी डिले नहीं करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। तो हर क्वेश्चन का आंसर आप आराम से दे सकते हैं बहुत ही खूबसूरती के साथ, और एक एक क्वेश्चन को समझने के लिए हम बहुत ही अच्छे से क्वेश्चन को समझेंगे और करेंगे उसको जबरदस्त तरीके से सॉल्यूशन। आ जाइए, तो x की वैल्यू गिवन है, अगर आप क्वेश्चन देखें नंबर वन, x की वैल्यू गिवन है number one, x upon y equal to two upon three, statement number one, पहली वैल्यू गिवन है x upon y equal to two ratio three. तो ऐसे जितने भी क्वेश्चन हम इस टाइप के आएंगे हम ट्राई करेंगे ऐसे हर क्वेश्चन को हम कमांड में ले ले। For example that is the x upon y two ratio three. तो आप बोलते हो सर अगर इस टाइप का क्वेश्चन डेटा मेरे पास गिवन है x upon y two ratio three, तो करना क्या होता है बच्चों, हमें सीधा सीधा आप जानते हैं x की वैल्यू को टू एज्यूम करते हैं और y की वैल्यू को three, x equal to two और y equal to three. अगर ऐसा है तो इनने पूछा गया है थ्री एक्स प्लस के टू वाई अपॉन के नाइन एक्स प्लस के फाइव वाई, इसकी वैल्यू क्या होगी। देखिए आइए फटाफट सॉल्व करते हैं number one, three x plus के two y nine x plus के फाइव वाई, वैल्यू पुट करते हैं, आप बोलेंगे थ्री एक्स की वैल्यू। देखो वैसे तो एक्चुअल वैल्यू एक्स की टू नहीं है, वैसे तो एक्चुअल वैल्यू एक्स की जब हम बोलते हैं रेशियो टू और थ्री है तो हो सकता है कि एक्स की वैल्यू टू हो, हो सकता है एक्स की वैल्यू फोर हो, टू के मल्टीपल में इनफाइनाइट वैल्यू पॉसिबल है।
पॉइंटों में भी हो सकती है, लेकिन जब रेशियो में बोला जाता है that means value हमें एक्यूरेट नहीं मालूम, क्योंकि दोनों तरफ पावर सेम है। तो क्योंकि x रेस्ट की पावर वन, y रेस्ट की पावर वन, y रेस्ट की पावर वन, x रेस्ट की पावर वन, तो पावर वो एक दूसरे से कैंसिल आउट हो जाती है। तो आप बोलोगे x की वैल्यू टू पुट कर देते हैं और y की वैल्यू थ्री पुट कर देते हैं। तो आप बोलेंगे x की वैल्यू टू पुट करते हैं और y की वैल्यू थ्री पुट करते हैं। थ्री टू जा सिक्स, थ्री टू जा सिक्स ट्वेल्व, नाइन टू जा eighteen, five fifteen, that is the thirty three. बताइए किसी को four upon eleven is the right answer. मुझे नहीं लगता इसमें कोई डाउट वाली बात। एक बार फटाफट कमेंट कर दीजिए, क्या ये सभी को क्लैरिटी है? किसी तरह की इसमें कोई डाउट? कमेंट फटाफट क्लियर कर दीजिए फटाफट। तो इस तरह के क्वेश्चन को करने, करने का सबसे बेस्ट तरीका, आप सीधा सीधा वैल्यू पुट करिए और सॉल्यूशन आपके पास आ जाएगा। बिल्कुल भी डिले नहीं करते हैं, टाइम वेस्ट, और आप आपकी तरफ लेते हैं नंबर टू। आ जाइए, तो आज का सेकंड क्वेश्चन आपके सामने, ए रेशियो भी दिया है three ratio four and B ratio B is equal to given है twelve ratio thirteen, find the value of A ratio C. आइए, तो आप बोलेंगे A ratio B is equal to three ratio four, step number one, and B ratio C is equal to twelve ratio thirteen, number second. A ratio B given है two three four, B ratio C given है twelve thirteen, then find the value of A ratio B ratio C. Simple है, अगर आपने रेशियो प्रोपोर्शन हमसे अच्छे से डिटेल में डिस्कस किया है तो आप जानते हैं जब भी रेशियो प्रोपोर्शन आए इस टाइप के क्वेश्चन के करने के तीन मेथड हैं। नंबर वन जिसको हम बोलते हैं बेसिक मेथड, नंबर टू जिसको हम बोलते हैं एरो मेथड, नंबर थ्री जिसको हम बोलते हैं कॉलम बेस्ड मेथड। तो इसको मैं तीन टाइप से कर सकता हूं, तो जैसे आपको उचित लगे, जैसे आपको सही लगे, आप उस मेथड को अप्लाई कर सकते हैं। क्योंकि क्वेश्चन कोई ज्यादा टिपिकल है नहीं, क्वेश्चन कोई ज्यादा लेंथी है नहीं, तो हम बेसिक नॉर्मल से कर लेते हैं। तो अगर हमें पूछा जाए, देखो हम भले ही हम चाहें तो एबीसी कैलकुलेट कर सकते हैं, लेकिन जब उसने पूछा ही एसी है तो क्यों कैलकुलेट करें। ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स और थर्टीन फोर जा फिफ्टी टू। कमेंट करो फटाफट। दैट जब आप इनकी मल्टीप्लाई करते हो that is equal to A, जब आप इसकी मल्टीप्लाई करते हो that is equal to C, और बी पूछा नहीं है तो फिर टेंशन वाली बात ही नहीं है। तो सर कुछ कॉमन है? बिल्कुल सर फोर कॉमन है, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स एंड थर्टीन फोर जा फिफ्टी टू। कमेंट करो फटाफट। तो right answer is thirteen nine ratio thirteen. Comment करो क्या है क्लैरिटी है फटाफट।
Option number, option number B is the right answer. हमारा बी ऑप्शन परफेक्ट आंसर है। चलते हैं आगे, बिल्कुल भी डिले नहीं करते हुए आइए एक क्वेश्चन और लेते हैं। इसी टाइप का क्वेश्चन कैसे करना है। नंबर वन, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। Two A equal to two A equal to three B equal to four C, पूछा गया ए बी सी कितना होगा। तो भाई ऐसे क्वेश्चन mh cet में आने के पूरे पूरे चांस है। ये बेसिक क्लैरिटी देता है, बेसिक फंडामेंटल चीजों को समझाता है। अब इस क्वेश्चन को डिटेल में भी सॉल्व किया जा सकता है और अप्रोच से भी। तो डिटेल में तो हमें करने की जरूरत है नहीं, सीधा हम अप्रोच से करते हैं। आइए फटाफट। तो जब आपके सामने बोला जाएगा two A equal to three B equal to four C, two A equal to three B equal to four C, जब आपके सामने बोला जाएगा, आपसे पूछा जाएगा A equal to B equal to C क्या होगा, तो आप बोलेंगे, आप देखो मैं सिंपल सा सीधा लॉजिक देखते हैं कैसे करते हैं इस क्वेश्चन को, सीधा सीधा लॉजिक, सीधा लॉजिक। तो आप इसको कवर कर लीजिए, दैट इज थ्री फोर जा ट्वेल्व, कमेंट करो यस और नॉट। जब हमने इसको कवर करा थ्री फोर जा ट्वेल्व। नंबर टू, जब हमने इसको कवर किया, यही है, देखो चाहे तो मैं इस क्वेश्चन को डिटेल में भी कर सकता हूं, लेकिन जब मैं इसको डिटेल में सॉल्व करूंगा मुझे वेरिएबल में इक्वल टू लेना पड़ेगा एक constant that is equal to K, लेकिन मैं वो कांस्टेंट नहीं लेना चाहता। तो ऐसी कंडीशन में हम इसको कवर करते हैं और जो बचे हुए वेरिएबल हैं उनकी कर देते हैं मल्टीप्लाई। तो आप बोलेंगे फोर थ्री जा ट्वेल्व, और जब आप बी को कवर करेंगे इन दोनों की मल्टीप्लाई फोर टू जा एट, नंबर वन। जब आप इसको कवर करेंगे इन दोनों की मल्टीप्लाई थ्री टू जा सिक्स। कमेंट करेंगे एक बार फटाफट, क्या जो भी कराया जा रहा है क्या आपको कंसेप्ट क्लियर हुआ? That is the best way इस क्वेश्चन को करने का। दोबारा देखते हैं, जब आप इसको कवर करेंगे इन दोनों की मल्टीप्लाई, जब आप इसको कवर करेंगे इन दोनों की मल्टीप्लाई, जब आप इसको कवर करेंगे जो बचे हैं उसकी मल्टीप्लाई करनी है और दैट्स इट। तो अब आप जानते हैं सर कॉमन लेने के बाद वाला फाइनल माना जाता है, जो कॉमन लेने के बाद बचता है। तो सर कॉमन लेने के बाद क्या आ रहा है, टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू फोर जा एट, टू थ्री जा सिक्स, तो six four three is the right answer. Comment करें क्या है, क्लैरिटी है फटाफट, यस और नॉट। क्या ये सबको क्लैरिटी है? मुझे नहीं लगता इसमें कोई भी ऐसा हो जो क्लैरिटी ना हो। आइए आगे क्वेश्चन को और देखते हैं, एक दो क्वेश्चन और देख लेते हैं, फिर अच्छे से क्लैरिटी आ जाएगी। नंबर वन, तो सर अगला क्वेश्चन आपके सामने है, x ratio y equal to है three ratio four, then find the value of five x minus two y upon seven x plus के टू वाई। आइए सॉल्व करते हैं। मैं चाहूंगा सभी आंसर खुद निकालिए, आप खुद भी कर सकते हैं इस, आप इस क्वेश्चन को। हमने कहा x upon y equal to three upon four, step number one. पूछा गया सर फाइव एक्स माइनस के two y upon seven x plus के टू वाई क्या होगा? तो आप बोलेंगे फाइव इंटू थ्री माइनस के two into four upon seven into three plus के टू इंटू फोर। मुझे नहीं लगता इसमें कोई डाउट है। हमने अभी ऐसा क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन थोड़ी देर पहले किया है, तो I think आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तो फाइव थ्री या फिफ्टीन, फोर टू जा एट, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, फोर टू जा एट, सेवन अपॉन ट्वेंटी नाइन। मुझे नहीं लगता इसमें आपको कोई भी डाउट होगा। कमेंट करो फटाफट, क्या सबको क्लैरिटी है? तो हर क्वेश्चन में कमेंट करते चले जाइए, जिससे हमें भी क्लैरिटी होती रहे कि आपको अच्छा से हर चीज क्लियर हो रही है। आ जाइए, बहुत प्यारी चीज है। थोड़ा सा क्वेश्चन अगर आप कहें तो एक क्वेश्चन हम ऐसा और देख लेते हैं, एक क्वेश्चन और देखेंगे ऐसा, फिर हम कुछ नया देख लेंगे, ठीक है। आइए नंबर वन, एक क्वेश्चन हम और ले रहे हैं ऐसा, फिर हम कुछ नया देखेंगे। आइए, तो आप बोलेंगे x ratio y, x ratio y equal to four upon five, then find the value of the three x, three x plus के y upon five x plus के three y. X ratio y इतना है, थ्री एक्स प्लस के y upon five x plus three y की वैल्यू क्या होगा? सिंपल है क्वेश्चन बहुत, लेकिन फ्री के, फ्री के देखा जाए तो फ्री के कुछ नंबर हैं, लेकिन अगर इन चीज के लिए बेसिक कंसेप्ट की क्लैरिटी बहुत जरूरी है। अगर आपको बेसिक कंसेप्ट की क्लैरिटी है तो कोई भी तरह की प्रॉब्लम। तो थ्री इंटू फोर प्लस के five upon five into four plus के थ्री इंटू फोर। कमेंट करिए फटाफट। फोर थ्री जा ट्वेल्व, फाइव सेवनटीन, फोर फाइव जा ट्वेंटी और थर्टी फाइव। कमेंट करो यस और नॉट, क्या सबको क्लैरिटी है इसमें? तो हमारा राइट आंसर हो गया that is the seventeen upon thirty five. ठीक है, तो मैं चाहता हूं कि जितने भी मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन भी बच्चों इसी में है और इसी में प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी इसमें मर्ज हैं, जिससे आपको बहुत बेनिफिट होने वाला है। आइए थोड़ा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन? जैसे नंबर वन, आइए कितना प्यारा क्वेश्चन है। A and B started a business, तो that is the कहां से है? जब बिजनेस की बात आएगी तो ये है पार्टनरशिप से। A and B started a business by investing eighty five thousand rupees and fifteen thousand rupees respectively. तो दो लोग हैं ए और बी, ये ए और ये बी। ए ने fifty, eighty five thousand rupees invest करे, बी ने फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज इन्वेस्ट करे। Statement number one.
तो क्या होता है पार्टनरशिप का कंसेप्ट? क्वेश्चन पे जाने से पहले ये समझते हैं what is the concept of basic concept of partnership. दो पार्टनर आपस में रेडी कैसे होते हैं बिजनेस करने के लिए और कैसे उनको बिजनेस में प्रॉफिट डिवाइड जाता है। तो अगर मैं बेसिक कंसेप्ट पे जाऊं तो बस आप इतना समझ लीजिए सर, पार्टनरशिप में जो प्रॉफिट होता है वो अमाउंट इनटू टाइम के मल्टीप्लाई में डिवाइड होता है। नंबर वन, जितना पैसा, जितना अमाउंट, जितने टाइम के लिए आप इन्वेस्ट कर रहे हैं, that is the ratio of their profit. Profit कैसे डिवाइड होता है? अमाउंट इनटू टाइम, जितना अमाउंट जितने टाइम के लिए। फॉर एग्जाम्पल, ए ने इन्वेस्ट किया 85,000 रुपीज, बी ने इन्वेस्ट किया 15,000 रुपीज। और अगर आप पूरा पार्टनरशिप, बच्चों अगर आप प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको बहुत डिटेल मिल जाएगा पार्टनरशिप का, हमने पूरा डिटेल कर रखा है स्टडी। तो जब आप पूरा डिटेल देखते हैं पार्टनरशिप में पैसा कैसे डिवाइड होता है, पार्टनरशिप में पैसा डिवाइड होता है अमाउंट इनटू टाइम। इसके तीन रूल होते हैं बच्चों। नंबर वन, टाइम हमेशा सेम यूनिट में होना चाहिए। अगर ए के लिए टाइम पीरियड मंथ में है तो बी के लिए भी मंथ में, अगर ए के लिए डेज में है बी के लिए भी डेज में। रूल नंबर टू, जब भी आप ऐसा यूज करेंगे और टाइम ना गिवन हो तो हम हमेशा वन ईयर मानेंगे। रूल नंबर थ्री तो है ही अमाउंट इंटू। आइए सॉल्व करते हैं इसको। जैसे इसमें है किस रेशियो में प्रॉफिट को डिवाइड किया जाएगा यदि टोटल प्रॉफिट दो साल के बाद कैलकुलेट करें, तो आप बोलेंगे टोटल प्रॉफिट बराबर टोटल टाइम कितने हैं, आप बोलेंगे that is the two year. That is clear और not? Comment करो फटाफट। क्या ये सबको क्लैरिटी है कि टोटल टाइम पीरियड दो साल के लिए है, टू ईयर के लिए टोटल टाइम पीरियड। तो A and B started a business by investing capital 85,000 rupees and 15,000 rupees. In what ratio the profit and कुछ भी नहीं बोला गया। जब क्वेश्चन में कुछ डिफाइन ही नहीं किया गया कि कब वो आ रहा है कब वो जा रहा है, इसका मतलब total profit same total amount तक रहा, टोटल टाइम तक रहा। तो इसका पैसा रहा, इसका पैसा रहा दो साल तक और इसका पैसा रहा दो साल तक। तो प्रॉफिट डिवाइड हुआ फाइव से सेवनटीन फाइव से और फाइव थ्री या fifteen, that is the seventeen ratio three. Comment करिए सेवनटीन रेशियो थ्री। क्या ये क्लैरिटी है? फटाफट कमेंट कर दो यस और नॉट. आई होप, मुझे लगता है इसमें क्लैरिटी होगी, ऐसा कुछ भी नहीं है जो आपको क्लियर ना हो रहा हो। आ जाइए, बहुत अच्छे से क्लियर होता हुआ आगे चलते हैं, थोड़ा सा क्वेश्चन और कैसे कैसे आ सकते हैं। तो ए गिवन है टू बाई थ्री। अगला क्वेश्चन है ए गिवन है two upon three of B. A जो है बी के टू अपॉन थ्री के इक्वल है और बी गिवन है सी के four upon five. A given है बी के टू अपॉन थ्री के। एक बार लिख लेते हैं इसको।
आप बोलेंगे ए इक्वल टू बी का टू अपॉन थ्री, तो ए अपॉन बी कितना होगा सर, ये हुआ टू बाई थ्री, मुझे नहीं लगता, तो इसी को बोल देते हैं ए रेशियो बी कितना हुआ टू रेशियो थ्री। क्या ये कंसेप्ट क्लैरिटी है, एक बार कमेंट करें फटाफट। तो बी अपॉन सी किसके इक्वल है, that is four upon five, तो बी रेशियो सी किसके इक्वल है, फोर रेशियो फाइव के, तो B ratio C four ratio five. Comment करिए यस और नॉट, हाँ या ना। सबको क्लैरिटी है। पूछा गया ए बी सी, वही कंसेप्ट, तो आप बोलो A ratio B ratio C eight fifteen twelve, comment करो एट ट्वेल्व फिफ्टीन। क्या क्लैरिटी है? मुझे लगता है इसमें हंड्रेड परसेंट क्लैरिटी होगी, ऐसा कुछ नहीं है जो सबको क्लैरिटी ना हो रही। एक बार कमेंट करो फटाफट, एट ट्वेल्व फिफ्टीन, सही है बच्चों। चलिए नंबर वन, कई बार ऐसे क्वेश्चन आते हैं, कई बार जिसमें आपको time and distance related unit conversion पे सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा जाता है कि यूनिट कन्वर्ट करके बताइए क्या आएगा। जैसे ये क्वेश्चन है, 45 किलोमीटर पर आवर की स्पीड मीटर पर सेकंड में कितनी होगी। तो बड़ा बेसिक सा फंडा है, आप मैं एक बार बता दूं, रिवाइज कराता हूं क्या फंडा यूज करते हैं हम। तो आप बोलेंगे सर वन किलोमीटर पर आवर अगर मुझे कन्वर्ट करना है मीटर पर सेकंड में तो मल्टीप्लाई बच्चों के से फाइव अपॉन एटीन, और अगर मीटर पर सेकंड को कन्वर्ट करना है उल्टे में तो एटीन अपॉन के फाइव। क्या ये सबको क्लैरिटी है या नहीं, यस और नॉट? तो आप बोलेंगे मीटर पर सेकंड, एक वन किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करना है मीटर पर सेकंड में तो होगा फाइव अपॉन एटीन, और मीटर पर सेकंड को उल्टे में कन्वर्ट करना है एटीन अपॉन फाइव। अच्छा कैसे याद रखें, कभी-कभी ऐसा लगता है सर हम ये भूल जाते हैं, सर बहुत जल्दी भूल जाते हैं। तो इसका सबसे अच्छा तरीका हुआ याद करने का, अगर यहाँ किलोमीटर है तो यहाँ छोटा वाला नंबर है, अगर यहाँ मीटर है तो यहाँ बड़ा वाला नंबर है। इससे याद रहता है, ध्यान रहता है, कंफ्यूजन नहीं होता क्रिएट। आइए, जैसे 45 किलोमीटर पर आवर है तो कन्वर्ट कैसे करना, फाइव अपॉन एटीन, नाइन टू जा एटीन, नाइन फाइव जा forty five, twenty five by two, twelve point five metre per second. Comment करो क्या ये क्लैरिटी है फटाफट। मुझे नहीं लगता इसमें आपको किसी भी तरह की कोई भी क्लैरिटी होगी, ना हो क्लैरिटी, सब कंसेप्ट क्लियर होगा, बेसिक सी चीजें हैं। और ये तो टाइम एंड डिस्टेंस का बेसिक। आप जानते हैं टाइम एंड डिस्टेंस तीन पार्ट में डिवाइड है, relative speed, boat and steam, problem on train, और ये रिलेटिव स्पीड का पोर्शन है। आइए और करते हैं ऐसे क्वेश्चन थोड़े से। नंबर वन, मान लीजिए the value of the 550, 550 metre per second की वैल्यू बतानी है। 550 मीटर पर सेकंड कितना होता है, लेकिन मुझे किसमें बताना है, किलोमीटर पर आवर में। कर देते हैं कन्वर्ट सर, क्या बड़ी बात है, यही करते आ रहे हैं। तो जब आपसे बोला जाएगा कि 550 मीटर पर सेकंड को कन्वर्ट करो किलोमीटर, तो आप बोलेंगे मीटर है तो 18 अपॉन के 5, इससे कैंसिल 110, तो 110 की मल्टीप्लाई 18 से। कमेंट करो क्या ये कंसेप्ट क्लियर है? 110 की मल्टीप्लाई 18 से। क्या आप मल्टीप्लाई करना जानते हैं किसी भी डिजिट की 11 से? आइए सीखते हैं। मान लो 11 की मल्टीप्लाई करनी है मुझे 3 2 1 से। ऐसी कंडीशन में फर्स्ट नंबर रखते हैं सेम, लास्ट नंबर रखते हैं सेम, और राइट हैंड साइड से ऐड करते हुए चलते हैं। 1 और 2 3, 3 और 2 5, 3 5 3 1। कमेंट करिए क्या ये क्लियर है? नंबर 1। फॉर एग्जाम्पल एक एग्जाम्पल और लें। मान लो 11 की मल्टीप्लाई करनी है 1 2 5 3 से, तो first number same, last number same, 5 और 3 8, 5 और 2 7, 2 और 1 3, 1 3 7 8 3। कमेंट करो क्या है क्लियर है फटाफट। नंबर 1। तो जब मुझे 11 की मल्टीप्लाई 18 से करनी है तो आप बोलेंगे 1 यहां, 8 यहां, 0 यहां, 8 और 1 9, 1 9 8 0, 1 9 8 0। तो राइट आंसर हो गया डी। कंफर्म। तो ये बेसिक बेसिक चीजें हैं जो आपको क्लैरिटी लाता है कंसेप्ट की तरफ। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन में और क्वेश्चन को देखते हैं किस तरह से हमें क्वेश्चन करने चाहिए। नंबर 1, तो मान के चलिए मेरा मानना है, अ, ये जो अभी हमने क्वेश्चन कर रहे हैं रिलेटिव स्पीड के हैं और इससे एक क्वेश्चन mh cet में 100% मिलने वाला है। कभी भी जैसे क्वेश्चन का स्टेटमेंट है, a train travelling with the speed of 54 kilometre per hour, a train travelling with the speed of 54 kilometre per hour cross a pillar in 15 second, find the length of the train. तो कभी भी कोई ट्रेन, आप जानते हैं बेसिक कंसेप्ट क्या कहता है, कभी भी कोई ट्रेन किसी पर्सन को, किसी पोल को, किसी ब्रिज को, या फिर अलग-अलग कंडीशन, दो पार्ट हैं, अगर जिसकी लेंथ ना दी गई हो, पर्सन को, पोल को, बिल्डिंग को या फिर लैंप पोस्ट को क्रॉस करती है तो अपनी लेंथ के बराबर डिस्टेंस कवर करती है। सिंपल है। तो एक ट्रेन क्रॉस कर रही है 54 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, किसको? पिलर को। कितने सेकंड में? 15 सेकंड में। ट्रेन की लंबाई बतानी है। तो आप बोलो अगर आपको ट्रेन की लंबाई निकालनी है, एल निकालनी है, तो आप जानते हैं एल होता है स्पीड इंटू, एल होता डी, स्पीड इंटू टाइम। मुझे नहीं लगता इसमें कोई डाउट होगा।
नंबर वन, स्पीड कितनी है sir? 54 kilometre per hour. Sir किसमें कन्वर्ट कर लें? मीटर पर सेकंड में। क्यों? क्योंकि जनरली ट्रेन की लंबाई मीटर में होती है, आप जानते हैं। जब डेटा ज्यादा नहीं होता तो वो छोटी यूनिट में कन्वर्ट कर देते। तो कितने सेकंड में सर? 15 सेकंड में। 18 थ्री जा 5 थ्री जा 15 इंटू के 15 दैट इज 225 मीटर। कमेंट करो क्या ये कंफर्म क्लियर है, यस और नॉट? क्या ये सबको क्लैरिटी है? मुझे एक बार फटाफट कमेंट करके बता दीजिए। मुझे नहीं लगता इसमें किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम होगी, I think perfect है, बिल्कुल बहुत प्यारा। आ जाइए नंबर टू, एक क्वेश्चन और ले लेते हैं, थोड़ा सा क्वेश्चन स्टाइलिश ले लें। आइए, ये क्वेश्चन कितनी बार एग्जाम में आया है और आता है बार बार। A train running at the speed of 60 kilometre per hour, a train running at the speed of 60 kilometre per hour cross a platform double of its length in 32.4 second. Find the length of that platform. आइए सॉल्व करते हैं। एक ट्रेन जिसकी स्पीड 60 किलोमीटर पर आवर है, अपनी लेंथ के डबल लेंथ के प्लेटफॉर्म को 32.4 सेकंड में क्रॉस करती है। 32.4 सेकंड। जब स्टेटमेंट में बोला जाए अपनी लेंथ के डबल लेंथ के प्लेटफॉर्म को, अब देखो 32.4 क्यों दे रखा है, क्योंकि दैट इज द 324 और 18 का स्क्वायर कितना होता है, दैट इज द 324, इसीलिए तो गिवन है। कहीं ना कहीं वो डेटा 18 से कनेक्टेड है ताकि आप उस कैलकुलेशन को इजीली कर पाए। अब एक ट्रेन क्रॉस करती है, इसकी स्पीड कितनी दिया है, 60 किलोमीटर पर आवर। क्या होगा स्पीड, 60 into five upon eighteen metre per second. Number one, अपनी लेंथ के डबल लेंथ के प्लेटफॉर्म को, तो आप बोलेंगे लेंथ स्पीड होता है, ट्रेन जब भी प्लेटफॉर्म को क्रॉस करेगी अपनी लेंथ प्लस टू एल, कितनी देर में, 32.4 सेकेंड में। नंबर वन, कितनी देर में, 60 into five upon eighteen. Comment करिए, तो ये हो गया 60 into five upon eighteen upon three equal to three L, three twenty four, इसको हटाया, 18 से यहां लगाया, फाइव टू जा टेन, थर्टी, तो थ्री एल, एल बराबर वन एटी मीटर। कमेंट करो क्या ये सभी को क्लैरिटी आई या नहीं, थोड़ा बहुत कंसेप्ट क्लैरिटी आई। तो ये बहुत ही जबरदस्त रोल प्ले करते हैं ऐसी कंडीशन के लिए। अब एल कितनी आ गई, 180, और एल क्या थी, लेंथ ऑफ द ट्रेन, और पूछा क्या गया, प्लेटफॉर्म की लेंथ, और वो क्या होगा, इसका double, that is the 360 metre. Comment करो।
मुझे नहीं लगता है ऐसे किसी में, किसी भी क्वेश्चन में आपको कोई डाउट होगा। आसान है, बिल्कुल क्लियर है, आप इजीली कर सकते हैं बिना किसी डाउट के। आ जाइए, बढ़ते हैं आगे। बहुत बढ़िया, नंबर वन। तो आपके सामने अगला क्वेश्चन मैं लेके आया हूं वर्क एंड टाइम का। बहुत ही प्यारा कंसेप्ट है, मिक्स क्वेश्चन है और आपको भी मजा आएगा इस क्वेश्चन में। अगर आप अच्छे से लगातार कंटिन्यू टू लगे, अपने कंटिन्यू रखिए बच्चों, आपको बहुत ही मजा आने वाला है और क्वेश्चन बहुत ही दमदार लेके आने वाले हैं हम आपके लिए एक एक तरीके से। A can complete a piece of work in eight days. पहले खुद करिए ट्राई, मैं क्वेश्चन एक बार पढ़ देता हूं, क्वेश्चन खुद ट्राई करना है सभी को। A can complete a piece of work in eight days. A किसी वर्क को आठ दिन में करता है and B can complete some piece of work in twelve days and they start work together and after three days A left the work. दोनों ने वर्क किया, तीन दिन के बाद ए पर्सन ने जॉब लेफ्ट कर दी। Then find in how many days the total work will be complete. तो बताइए पूरा वर्क कितने दिन में कंप्लीट हुआ। आइए, ए किसी वर्क को करता है एट डेज में और बी उसी वर्क को करता है ट्वेल्व डेज में। तो सर ये तो आप जानते हैं, एलसीएम हो गया ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व टू जा एट थ्री जा। कमेंट करो फटाफट, इट इज क्लियर? क्या ये क्लियर है? यस और नॉट? क्या ये क्लैरिटी है सबको? A can complete a piece of work in eight days, B can complete same piece of work in twelve days. LCM, भैया एलसीएम लेने का अगर किसी को बिल्कुल भी किसी भी, हम बहुत ही जल्दी नाइट वाली सीरीज में CLAT के लिए जो स्पेसिफिक है हम बहुत जल्दी कंसेप्ट बेस्ड क्लास लेके आने वाले हैं बच्चों। उसमें हम कंसेप्ट डिस्कस करने जा रहे हैं, बेसिक से कंसेप्ट डिस्कस करेंगे जो टारगेटेड बेस रहेगा CLAT एग्जाम के लिए, और बहुत ही जबरदस्त तरीके से डिस्कस देखेंगे, एक एक चीज को समझेंगे। आइए, दे स्टार्ट वर्क टुगेदर, दोनों ने एक साथ वर्क करना स्टार्ट किया, and after three days A left the work. इसका मीन्स क्या होता है कि तीन दिन तक they start work together, after three days, तीन दिन तक दोनों ने वर्क साथ दिया और तीन दिन के बाद after three days A left the work, तो बचा कौन? बी। क्या ये कंसेप्ट थोड़ा बहुत आपको क्लैरिटी दे रहा है या नहीं, इतना बताइए। क्या ये इस कंसेप्ट की आपको clarity I? They work for, they work for the three days and after three days A left the work. तीन दिन तक वर्क किया, उसके बाद ए पर्सन चला गया। तो तीन दिन तक कितना वर्क कर लेंगे? वर्क होता है टाइम इंटू एफिशिएंसी, वर्क होता है टाइम इंटू एफिशिएंसी। तो तीन दिन तक जब दोनों वर्क करेंगे, फाइव की एफिशिएंसी से फिफ्टीन यूनिट वर्क हुआ। फिफ्टीन कैसे आया, फाइव कैसे आया, इन दोनों का sum that is five, number one. तो रेस्ट वर्क कितना बचा? तो आप बोलेंगे रेस्ट वर्क बचा, हम यहां लिख लेते हैं बच्चों, रेस्ट वर्क कितना होता है आपका? That is the rest work. आप बोलेंगे rest work equal to 24 minus के 15, that is the 9। Yes और नॉट? ये किसने किया है सर? बी ने किया है। कितना टाइम लेता है? टाइम होता है W upon E. Sir 9 unit को 2 की एफिशिएंसी से 4 1 अपॉन 2, 4 2 जाए 1, तो टोटल टाइम कितना हुआ सर? शुरू के 3 दिन 4 1 अपॉन 2 ये that is the 7 1 upon 2 या 7.5 डेज। कमेंट करो, क्या ये सबको क्लैरिटी है इसमें? एक बार फटाफट कमेंट चाहेंगे, क्या सबको क्लैरिटी आई या नहीं? थोड़ी बहुत क्लैरिटी आई सबको? बहुत जबरदस्त, very good very good very good, बहुत सही बहुत सही बहुत सही, वेरी गुड। मुझे नहीं लगता इसमें किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम है, बहुत जबरदस्त, सबको क्लैरिटी है। आ जाइए और चलते हैं क्वेश्चन, अच्छे क्वेश्चनों की तरफ थोड़ा सा। नंबर तो हमारा टारगेट है हर तरह के क्वेश्चन को टच करते हुए चलें, जिससे कोई भी क्वेश्चन जो मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चनों की सीरीज में है वो बचे ना। हर क्वेश्चन को हम टच करते हुए चलें और जिससे हमें प्रॉफिट हो। इस सीरीज को करने का आपको बहुत ज्यादा प्रॉफिट होने वाला है अगर आप कंसिस्टेंसी से करते हैं तो। आइए सॉल्व करते हैं। 12 मैन स्टेटमेंट लिखा हुआ है। नंबर 1, 12 मैन और 18 women can complete a piece of work in 14 days. अब यहां पर क्या कंसेप्ट लग रहा है sir? That is the और कंसेप्ट। ये और कंसेप्ट है। 12 पुरुष और या 18 महिलाएं, 12 मैन। आइए पढ़ लेते हैं एक बार क्वेश्चन को दोबारा। 12 मैन और 18 women can complete a piece of work in 14 days. Statement number 1, 12 man और 18 women can complete a piece of work in 14 days. हम जानते हैं दो कंसेप्ट हमारे पढ़ने होते हैं हमें वर्क एंड टाइम में, एक एंड कंसेप्ट और एक और concept. Number 1 and concept और बच्चा और कंसेप्ट। साफ साफ है, बिल्कुल क्वेश्चन को देखते ही ये क्लैरिटी आ रही है कि सर ये तो और कंसेप्ट है, क्योंकि यहां पर और वर्ड आया और जब भी और कंसेप्ट का क्वेश्चन हो हमें कुछ भी नहीं है तो बहुत आसान हो जाता है। एंड कंसेप्ट में तो फिर भी कुछ करना है, और कंसेप्ट में तो कुछ करना ही नहीं है। कैसे, आइए देखते हैं। नंबर इन्हें पूछा और कंसेप्ट में क्वेश्चन को कैसे करना है। तो जब भी आपसे और कंसेप्ट पूछे, सीधा मैं आऊं, सीधा आंसर पे आए, कितना आंसर होगा इसका, तो आप बोलेंगे जितना गिवन हो, जैसे ये पूछा है इतने मैन और इतने वुमेन 14 डेज, तो जितना गिवन हो आप लिखते हैं 14 अपॉन जितना गिवन हो, जो पूछा गया eight man upon twelve man, sixteen man upon eighteen man. क्या ये कंसेप्ट क्लैरिटी है? कमेंट करो। तो आप बोलेंगे फोर्टीन अपॉन फोर टू जा एट, फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर फोर जा सिक्सटीन या टू एट जा सिक्सटीन, टू नाइन जा एटीन, फोर्टीन तो नाइन की मल्टीप्लाई थ्री टू जा सिक्स प्लस फोर्टीन अपॉन नाइन, तो आप बोलोगे that is the nine answer. Comment करो क्या क्लैरिटी आई या नहीं, कमेंट करिए फटाफट। थ्री टू जा सिक्स, एटीन अपॉन नाइन, नाइन ऊपर पहुंचेगा, फोर्टीन से फोर्टीन कैंसिल। तो बहुत ही आसान कंसेप्ट है, कंसेप्चुअल है। अगर आपने अच्छे से समझ लिया तो और कंसेप्ट आप चुटकियों में उड़ा देंगे। आइए देखते हैं और कंसेप्ट और क्वेश्चन देखते हैं किस तरह से करने वाले होते हैं। नंबर वन, एक क्वेश्चन और ले रहे हैं और कंसेप्ट, वन मोर क्वेश्चन देख रहे हैं इसको बच्चा। और कंसेप्ट पर एक क्वेश्चन और है। टेन मैन और fifteen women can complete a piece of work in thirty days. Ten men and fifteen women can complete a piece of work in thirty days. And fine, in how many days five men and thirty women can complete same piece of work? तो कैसे करते हैं ऐसे क्वेश्चन को, सिंपल से समझते हैं। आप बोलेंगे टेन मैन और फिफ्टीन वुमेन, तो सिंपल सा आप बोलेंगे जितना डेटा गिवन है, सर एक्स्ट्रा कितना गिवन है, सर एक्स्ट्रा गिवन है कितना बच्चों, एक्स्ट्रा गिवन है हमारे पास थर्टी, कितना फाइव मैन, तो आप बोलेंगे five upon ten, thirty women thirty upon fifteen, तो आप बोलेंगे thirty upon one upon two, five six जा फाइव थ्री जा, या फिफ्टीन टू जा हो तो गया, तो थर्टी अपॉन टू टू जा four, five by two, five six जा thirty, twelve days, that is the twelve days. Comment करो क्या सबको क्लैरिटी है? ऐसा कुछ भी नहीं है इसमें जो आपको क्लैरिटी ना हो। मुझे नहीं लगता इस क्वेश्चन में ऐसा कुछ है जिसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम हो। आइए नंबर वन, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ देखते हैं क्वेश्चन हमें किस तरह से करने हैं और किस तरह से इस पे कमांड बनानी है, क्योंकि दोनों चीजें बहुत डिफरेंट हैं और बहुत जरूरी है। आ जाइए भाई number one, the simple interest. अब हम तड़का लगा रहे हैं, बहुत ही स्पेशल क्वेश्चन देखने जा रहे हैं mh cet के पॉइंट ऑफ व्यू से सिंपल इंटरेस्ट के। तो बच्चों ये सिंपल इंटरेस्ट के क्वेश्चन CLAT में भी मिलेंगे आपको और यहां तो है ही, तो दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत जरूरी हो जाता है इन क्वेश्चनों को हैंडल करना। आ जाइए, साफ साफ बोला गया, a simple interest of a certain sum of money is eleven one upon nine percent of that money. Eleven one upon nine आप जानते हैं that is equal to one upon nine. जब स्टेटमेंट आता है eleven one upon nine, that means one upon nine. पहला point, if rate and time are equal, यदि रेट और टाइम इक्वल हो, find the value of R, तो आर की वैल्यू क्या होगी? आराम से एक बार क्वेश्चन आराम से देख लीजिए, कोई भी डाउट किसी को बोलिए फटाफट, यस और नॉट। पूछा गया आर की वैल्यू क्या होगी, आराम से सॉल्व कर सकते हैं आप इजीली बिना किसी प्रॉब्लम के। तो मैं क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहा हूं। एस आई इक्वल टू क्या होता है बच्चों? एस आई इक्वल टू होता है principal into rate into time upon hundred. बताइए होता है या नहीं, यस और not. S I equal to होता है principal rate time upon hundred, P R T upon hundred. पहला point, simple interest of a certain sum of money eleven, जो सिंपल इंटरेस्ट है वो प्रिंसिपल का इलेवन वन अपॉन नाइन मतलब वन अपॉन नाइन। तो अगर मैं प्रिंसिपल को पी एज्यूम कर लेता हूं तो ये होगा one upon nine P upon nine और ये हो गया आर। न्यूमेरिकल वैल्यू रेट और बराबर है, आर बराबर टी के हैं, वो उसने खुद बोला है। जब खुद बोला है तो क्या टेंशन है। तो आर स्क्वायर, पी से पी कैंसिल, तो R equal to sir hundred upon nine, तो sir R equal to ten upon three. Comment करो फटाफट, मुझे नहीं लगता इसमें कोई डाउट हो। हाँ जी, क्या ये सबको क्लैरिटी है? एक बार सभी कमेंट कर दीजिए, क्या ये सबको क्लैरिटी है? किसी भी तरह का कोई भी डाउट हो कमेंट करो। आओ कुछ क्वेश्चन और लेते हैं ऐसे ही सेम क्वेश्चन, पहले हम इसी टाइप के और क्वेश्चन ले लेते हैं फिर हम आगे बढ़ेंगे। इफ द सिंपल इंटरेस्ट, आइए क्वेश्चन ध्यान से देखते हैं। Number one, if the simple interest of a certain sum of money is 25% of debt money. If the simple interest of a certain sum of money is 25% of debt money, if rate and time are equal, पहले था, पहले कितना परसेंट था बच्चा? पहले था इलेवन वन अपॉन नाइन, अब कितना परसेंट है? 25%। आइए सॉल्व करते हैं। तो जब आप बोलते हैं 25% लगाते हैं फंडा, S I equal to P R T upon के हंड्रेड। मुझे नहीं लगता इसमें कोई डाउट है किसी को भी। तो आप बोलोगे पी अपॉन फोर अपॉन के हंड्रेड, पी आर और टाइम इक्वल है, टाइम पूछा है या रेट पूछा है, तो आर से 25 times, R equal to 25, R equal to 5%। क्या ये क्लैरिटी है? फटाफट कमेंट कर दो यस और नॉट।
आसान क्वेश्चन है, कोई इतना टिपिकल नहीं है जो आपको लग रहा है, बहुत आसान क्वेश्चन है, सबसे आसान क्वेश्चन है, सबसे इजी वे है, इसमें आप स्कोर कर सकते हैं बहुत ही जबरदस्त तरीके से। ठीक है बच्चों, बहुत बढ़िया। आइए और क्वेश्चन देखते हैं किस तरह के क्वेश्चन इसमें पूछे जा सकते हैं। नंबर वन, हर तरह के क्वेश्चन आप आपको करते हुए चल रहे हैं ताकि हर तरह की क्लैरिटी हो जाए, आपको किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम ना हो। A sum of money become 8 times itself in 3 year. कोई सम ऑफ मनी था, पी जिसको बोलते हैं प्रिंसिपल, वो 3 साल में 8 टाइम्स हो गया in the rate of, at the rate of simple interest. मतलब ये क्वेश्चन सिंपल इंटरेस्ट का है। ऐसा सेम क्वेश्चन कंपाउंड पे भी आता है। Then find in how many years it will become 64 times. तो बताइए 64 गुना 64 टाइम्स कितने साल में हो जाएगा? तो बहुत सिंपल है हम, लेकिन आपको पता है ऐसे क्वेश्चनों को कभी डिटेल में नहीं जाते। इन्हें पूछा 8 टाइम्स हो गया 3 ईयर में, अगर वो 1 रुपीज था तो बच्चा वो कितना हो गया 8 रुपीज। कितना टाइम लगा? 7 रुपीज इंटरेस्ट लगा। भैया डिफरेंस कितना है, कितना टाइम में? 3 ईयर में। पूछ चाहता कितना है वो, वो चाहता है सर वो 64 टाइम्स हो जाए, 64, तो सर इंटरेस्ट कितना लगेगा? 63। पूछ क्या रहा है सर टाइम। सर सात, सात रुपए का इंटरेस्ट कितने साल का आएगी? 3 साल का। तो 1 रुपए का इंटरेस्ट सर 3/7, तो सर 63 रुपीज का इंटरेस्ट 27 टाइम्स। बताइए इट इज क्लियर और नॉट? ये किस स्टूडेंट को क्लियर नहीं है एक बार फटाफट कमेंट कर दो। क्या ये सबको क्लैरिटी है? क्या सबको क्लैरिटी है इस बारे में? फटाफट कमेंट कर दीजिए ताकि सबको क्लैरिटी हो जाए, एक एक कंसेप्ट को हम अच्छे से समझ पाए। ठीक है बच्चों, आ जाइए। कभी-कभी बच्चों ऐसा क्वेश्चन भी आता है बहुत ही आसान से। अब देखिए कितना इजी क्वेश्चन है, लेकिन इससे क्या होता है, कंसेप्ट क्लैरिटी होती है। क्वेश्चन क्या है? y plus under root 256 equal to 2 under root 169। Statement number 1, y plus under root 256 under root two one sixty nine. तो आप बोलेंगे y plus that is the 16, 16 का अंडर रूट 256 का 16, और ये हो गया भैया जी 13, 13 टू जा 26, तो y की वैल्यू हो गई 10। मुझे नहीं लगता इसमें कोई भी ऐसे डाउट वाली बात होगी। कंफर्म है?
क्या सबको क्लैरिटी है? एक बार फटाफट कमेंट कर दो, क्या सबको कंसेप्ट क्लियर हुआ कि नहीं? आइए, बहुत ही प्यारा, कुछ कुछ क्वेश्चन तो इतने प्यारे हैं कि जिनकी क्या ही बात की जाए। अब जैसे ये क्वेश्चन कितना प्यारा है, अब इस क्वेश्चन कह रहा है फोर फोर जा सिक्सटीन, सब जानते हैं पॉइंट एक दो के बाद लगेगा, फोर फोर जा सिक्सटीन पॉइंट तीन के बाद लगेगा, zero point one six, zero point zero one six, ten minus six four, five minus four one four zero और that is the one, zero point one four four, that is the option number D. बहुत बढ़िया, मुझे नहीं लगता ऐसे क्वेश्चन में कभी-कभी इतने आसान क्वेश्चन, ये क्वेश्चन DU LLB में भी आ चुके हैं और CLAT वगैरह में भी आ चुके हैं बच्चों। ठीक है, बहुत प्यारा। आ जाइए नंबर वन, एक क्वेश्चन और ले लेते हैं बच्चा, वैसे ही हर तरह से। तो हमारा टारगेट है लगभग 1000 प्लस क्वेश्चन कराने का, और पिछली जो नाइट वाली सीरीज थी हम उसमें ऑलरेडी, अ, सेवन से 800 क्वेश्चन करा भी चुके हैं बच्चों। ठीक है, हम एक एक तरीके से एक एक कंसेप्ट को बहुत ही डिटेल में डिस्कस करते हुए चल रहे हैं। आइए, a sum of money become 2 times of itself in 6 year. 2 times P amount था, तो P amount था, हमने देखा कि वो कितना मिल गया, P amount हो गया 2 टाइम्स 2p, और इंटरेस्ट कितना लगा P, कितने ईयर में, 6 ईयर में, कितने ईयर्स में it will amount 6 times, तो 6p कितने टाइम में हो जाएगा? कमेंट करें फटाफट, यस और नॉट, हाँ या ना। क्या सबको क्लैरिटी है इसमें? जब P से 2p हो गया, P रुपए इंटरेस्ट है 6 साल का, तो P से 6p में 5p का कितना टाइम? सर आप बोलेंगे सर P में कितना टाइम लग रहा है, 6 ईयर, तो 5p में सर इसमें क्या सोचना, that is the 5 time, तो सर इसका भी 5 टाइम कितना, 30 ईयर। कमेंट करो, क्या ये क्लियर है सबको? बहुत जबरदस्त, वेरी गुड। मुझे नहीं लगता कि किसी भी स्टूडेंट को इस क्वेश्चन में किसी को भी किसी टाइप के कोई डाउट होंगे। ठीक है बच्चों, आ जाइए नंबर 1। तो कभी-कभी बॉडमास रूल हम पहले भी बहुत बार देख चुके हैं, फिर मैं आपके लिए लेके आया हूं बहुत जबरदस्त तरीके से बॉडमास के क्वेश्चन। 4 इंटू है दिखने में बड़ा, ये क्वेश्चन सेम ऐसे होते हैं, देखन में छोटन लगे घाव करे गंभीर, ये घाव बड़े गंभीर करते हैं और देखने में बड़ा सिंपल सा होता है। तो क्वेश्चन के गलत होने के चांस बहुत ज्यादा हो जाते हैं जब आप ये क्वेश्चन कर रहे हो, और है बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन।
आइए देख लेते हैं इसको। तो आप बोलेंगे four into three divide by four into four into three divide by three into three. Simple sir, मैं चाहूंगा एक बार खुद ट्राई करो, आप खुद भी ट्राई कीजिए, आपको क्या लग रहा है, खुद ट्राई कीजिए इसको। जब आप खुद ट्राई करेंगे क्वेश्चन खुद ब खुद होगा। करते हैं सॉल्व। तो सर सोचना क्या है इतना, सर सोचना क्या है, सर ये नाइन लिखा है, थ्री से थ्री कैंसिल, फोर इंटू ये है थ्री अपॉन फोर, ये है फोर अपॉन थ्री। सर दिखने में तो ऐसा लग रहा है, अभी ज्यादा तो समझ में नहीं आया, लेकिन क्या जो मैंने स्टेप किया है क्या ये परफेक्ट है? नहीं, क्योंकि सर डिवीजन बाद में होता है। BODMAS rule, we BODMAS, sir division बाद में होता है, ब्रैकेट पहले होता है। पहले ब्रैकेट ऑन करिए सर, डिवीजन तो बाद की चीज है। कर लेते हैं सर, क्या बात है। आइए सॉल्व करते हैं ब्रैकेट को पहले। नंबर वन, तो आप बोलेंगे मैं इसको रफ करता हूं, यहां लिखेंगे थ्री डिवाइड बाय फोर, यहां लिखा है फोर अपॉन थ्री, सर एक्चुअल में ऐसे लिखा है, तो आप बोलेंगे four into three divide by four, four जा सिक्सटीन अपॉन थ्री लिखा हुआ है, फोर इंटू, और आप जानते हैं जब भी ऐसा होता है इसको रिवर्स कर देते हैं, तो आप बोलेंगे फोर फोर जा sixteen, right answer nine by four. मुझे नहीं लगता कि किसी भी स्टूडेंट को इसमें कोई डाउट होगा। कमेंट करिए एक बार फटाफट, क्या सबको क्लैरिटी है इसमें? किसी को भी किसी भी टाइप का कोई डाउट? एक बार सभी से कमेंट चाहिए फटाफट। क्या सबको क्लैरिटी है? बहुत प्यारा, आ जाइए एक क्वेश्चन और ले लेते हैं ऐसा, एक क्वेश्चन और बचे, एक क्वेश्चन और, एक क्वेश्चन और ले लेते हैं। इन्हें कहा at what rate of simple interest per annum will a sum become five times itself in ten year. कितने रेट पर सिंपल इंटरेस्ट के कोई सम फाइव टाइम्स हो जाएगा, तो पी से कितना हो जाएगा फाइव पी, तो इंटरेस्ट फोर पी, तो पी आर पूछा है टाइम टेन ईयर अपॉन के हंड्रेड। पी से पी कैंसिल, जीरो से zero, R equal to forty percent. मुझे नहीं लगता इसमें कोई डाउट होगा। क्लैरिटी कमेंट करो फटाफट, क्या सबको क्लैरिटी है इसमें? बहुत जबरदस्त।
ठीक है बच्चों, चलो कुछ क्वेश्चन और ले लेते हैं ऐसे इसी टाइप के, फिर हम आगे देखेंगे। ये तो हम कर ही चुके हैं। चलिए, A can complete a piece of work in 10 days. Question आपके सामने है। A can complete a piece of work in 10 days and B can complete same piece of work in 15 days. तो आप जानते हैं एलसीएम पूछ रहा है उसका 30, 10 3 जा 15 2 जा। कमेंट करो क्या क्लैरिटी है सबको, बहुत जबरदस्त, वेरी गुड। तो एलसीएम का रेशियो एफिशिएंसी 3 रेशियो 2 और दोनों कितने दिन में करेंगे, W अपॉन ई। डब्ल्यू मतलब 30, 3 और 2 5, 6 दिन। यस और नॉट. ठीक है बच्चों, तो आज की क्लास को हम इतना ही रखते हैं। आगे मैं बता दूं, हमारे mh cet और जितने भी एग्जाम लॉ से रिलेटेड हम सबके लिए जबरदस्त बैच, पेड बैच भी लॉन्च करते हैं। मैं उसकी इंफॉर्मेशन शॉर्ट में आपको दे दूं ताकि जो बच्चा हमारे से कनेक्ट होना चाहता है वो बहुत अच्छे से जुड़ पाए और आपको बहुत अच्छे से इंफॉर्मेशन ले पाए। तो किसी भी पेड बैच के लिए आपको सबसे पहले आना है adda247.com पर, आपको आना है ऑल कोर्सेज में, अंडरग्रेड, यहां आना है। सबसे पहले आप देखेंगे Law Entrance Exam। आपको कोई भी Law Entrance से रिलेटेड इंफॉर्मेशन चाहिए, for example CLAT, AMU, MHCET, DULLB, SLAT, AILET या JMI। आपको सीधा आना है, मान लीजिए CLAT पर, तो आप जाएंगे CLAT पर और बहुत ही जबरदस्त तरीके से स्टडी प्लान CLAT का 2.0 बैच हमारा लॉन्च हो चुका है, जिसको बोलते हैं CLAT 2.0। ये बहुत ही जबरदस्त बैच है बच्चा, जो आपको हर तरह से डेटा देता है। तो CLAT 2.0 ये बैच है। जैसे ही आप CLAT 2.0 पाएंगे सुप्रीम, इसमें आपको क्या-क्या मिलने वाला है बच्चा। सबसे पहला मिलने वाला है इसमें जो मेन डेटा है आपको 10 महीने की वैलिडिटी के साथ पूरा का पूरा स्टडी प्लान आपको यहाँ अपलोडेड है। हमारे 250 आवर्स प्लस की classes, 20 full length test, PDF, आपको हर तरह का आपको जाना है और अप्लाई करना है Y696, आपको जबरदस्त डिस्काउंट मिलेगा। मैं अप्लाई करके दिखा देता हूं बच्चा, ये होगा Y696। जैसे आप अप्लाई करेंगे आपको स्पेशल 80% डिस्काउंट मिल जाएगा। ठीक है बच्चों, मिलते हैं फिर बहुत जल्दी नए सीरीज में, नए प्लेटफॉर्म, मतलब आपको जबरदस्त कंटेंट के साथ, नए टाइमिंग के साथ जो हमारा चल ही रहा है। ओके, तब तक के लिए गुड बाय।